नमस्कार, मैं शफाली कुक्कड़ fighter समाचार में आपका स्वागत करती हूं। इस वक्त जो समाचार आ रहा है वो है राजस्थान की राजनीति का, जहां विधानसभा चुनावों को लेकर कांग्रेस और भाजपा दोनों में ही हंगामा मचा हुआ है। भाजपा द्वारा 3 दिन पूर्व चुनाव में उतरने वाले दावेदारों की पहली सूची जो 131 नामों की थी उसे जारी कर दिया गया था, जबकि कांग्रेस द्वारा अभी तक किसी सूची को जारी नहीं किया गया है। भाजपा द्वारा जारी सूची में जिन लोगों को टिकट नहीं मिली उनके द्वारा लगातार विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है, वहीं पार्टियां बदली जा रही हैं और निर्दलीय प्रत्याशियों के रूप में उनके द्वारा फार्म भरे जा रहे हैं। भाजपा पार्टी द्वारा आज कोर कमेटी की बैठक के बाद अपने प्रत्याशियों की दूसरी सूची भी जारी कर दी गई। इस सूची में पार्टी में उनहत्तर नामों में से 31 नामों की घोषणा की गई है, जिसमें जयपुर के मालवीय नगर से कालीचरण सराफ, बंगरू से कैलाश शर्मा, जैसलमेर से सांग सिंह भाटी, नंदलाल बंशीवाल को सीकर से उम्मीदवार बनाया है। वहीं बिहारी विश्नोई को अनोखा से, विक्रम बंसीवाल सीकराई से, चंद्रकांता मेघवाल को केशवराय पाटन से, गुरदीप शाहपनी को संगरिया से, मंजू खेरवाल को हिंडौन से, कन्हैया लाल मीना को बस्सी से, प्रेमचंद बैरवा को दूदू से, अशोक शर्मा को राजाखेड़ा से, शिव से खुमान सिंह, जहाजपुर से गोपीचंद मीना, रामगढ़ से खुशवंत सिंह, गंगानगर से विनीता आहूजा, रतनगढ़ से अभिनेश महर्षि, झोटवाड़ा से राजपाल सिंह शेखावत, कपासन से अर्जुन जीनगर, चाकसू से रामावतार बेरवा, बीकानेर पश्चिम से गोपाल जोशी, अनूपगढ़ से संतोष बावरी, डग से कालूलाल मीना, गढ़ी से कैलाश मीना, नाथद्वारा से महेश प्रताप, डूंगरगढ़ से ताराचंद सारस्वत, पोखरन से प्रतापपुरी, चौहटन से आदूराम मेघवाल, कुटुम्बर से बाबूलाल मैनेजर, बांसवाड़ा से अखर माहिरा, बेसड़ी से छितरिया जाटव को पार्टी ने उम्मीदवार बनाया है।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए Fighter News को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई news अपडेट होते ही आपके फ़ोन की घंटी बज जाए।
Once again.